हलो स्ट्वेंट्स आय टी जे मैस अकेडमी में आपका स्वागत है चैनल पर नहीं हो तो सस्क्राइब करो बैल आइकन के बटन को प्रेस करिए टू गेट ता लेटेस्ट अपडेट इस चैनल पर हम जे इमेन और जे एडवास के जो प्रीविएस चेर की प्रॉब्लम से सभी क स्ट्वेंट्स यहां पर डिसकस कर रहे हैं ठीक है तो जब आप यूट्यूब में प्लेइलिस्ट वाले पार्ट में जाओगो तो प्लेइलिस्ट में आपको सारी प्रॉब्लम्स मिल जाएंगी वेल वीडियो कंटीनी करते हैं चैप्टर कंटिनुटी एंड डिफ्रेंशि य लेस दन एकोल टू इन्टो मॉड और एक्स माइनस वाई पार थ्री अपॉन टू एक्स वाई बलॉंग तो रियल नमबर ठीक और एफ अप जीरो का वैलू के रखा है तो आप सब उच्छा हुआ है जीरो टू एफ स्क्वार एक्स दी एक्स तो इसका वैलू क्या रहेग किले च्वेंट ना उसकोब सिंप्लिफाई करते हैं सॉल्ल कैसे करेंगे अचल पहले तो आप सम्झों कंदिसंस क्या गिविन है सेंस मोड और एक्स माइनस ओफ एक्स वाइफ फ यई ठीक है लेस दन इकॉल टू कितना गिविन है मोड और एक्स माइनस य पावर में कितना डी वाई टू और साथ में इंटू में टू लिखा हुआ है ठीक है अच्छा यहां से आप इस वात को अच्छे डंग से समझें कि इसको देखो मैं ऐसे लिख सकता हूँ एक। एको यहां थी करते हैं ठीक है तो मॉड़ ओफ डिखट कर दो इसे लिख सक्ते हैं और इस वाले पार्ट को अच्छे डंग से कुछ ऐसे लिखा f x minus of f of y upon में हमने लिख दिया इसको x minus of y मतलब complete पर mod लगा दिया less than equals to two under root of हमने क्या लिखा mod of x minus y ठीक है तो यहां तक की बात तो आपको समझ में आती है ठीक है अब देखो इस वाले पार्ट को देखो x of y को approach कर रहा है तो actually इस वाले point को तो मैं क्या लिख सकता हूँ यहां वाले point में कुछ doubt हो सकता है तो समझो की conditions क्या होता है कि अगर आपको जब लिखना होता है कि कोई function है x equal to a पर आपको differentiability लिखना होता है तब क्या लिखते हो f dash of a लिखते हो f dash of a क्या लिखते हो limit of x tends to a f x minus of f of a upon x minus of a ठीक है तो f x minus f of a upon x minus a को और जब limit कैसा है x जब a को approach कर रहा है तो इसको मैं क्या लिखते है f dash a लिखते है यह definition होता है जा function a पर differentiable होता है तो ठीक और यही तो लिखा हुआ है आप और उसने बोला है कि function act कैसा है differentiable है x tends to y y की जगह क्या आ रहा है मतलब a की जगह क्या आ गया y आ गया ठीक आ तो ऐसा कुछ बन गया f dash y 0 हो गया it means कि यहां से आप एक point यह क्या सकते हो जो fx हो कैसा होगा constant होगा fx constant है तो मालो अपने c माल लिया ठीक x request यह अपने 0 put किया तो f of 0 x request to 0 put करते है तो f of 0 is equal to c और f of 0 का value कितना 1 है तो f of c का value कितना आ गया 1 आ गया इसलिए हम यहां से point यह क्या सकते हैं कि जो fx का value हो कितना आ गया 1 आ गया ठीक और आप से पूछा क्या गया है 0 to 1 f square x dx पूछा गया है और f square x fx का value कितना आ रहा है 1 आ रहा है बतला 0 to 1 आपको dx निकालना है dx का इंटिशन x आ जाएगा अब लिए lower limit पूट करागो तो 1 आ गया